हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Devbhoomi education point में एक बार फिर से। तो साथियों, आप लोगों को मैं दो सेट दे चुका हूं, आज तीसरा सेट है utet के लिए। तो आपके लिए ये CDP का है, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र से। तो इसमें आपको 30 क्वेश्चन मैं आज भी देने वाला हूं। जो आपने दूसरा सेट देखा था, पहला सेट देखा था, आपने देखा होगा दोस्तों कितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन हमने उसमें किए थे। बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन होने वाला है और ऐसे प्रश्न हैं जो हर साल रिपीट होते हैं। आप देखेंगे इसमें ना, तो जो भी क्वेश्चन देखेंगे आप वो अलग अलग स्टेट के टेट में आए हुए हैं पहले के क्वेश्चंस, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण ये सेट आप लोगों के लिए होने वाला है, तो आप मेरे साथ बने रहिए। और प्रत्येक जहां पर भी जिन ऑप्शन में हमको जरूरत होगी उनमें हम जो है डिस्कस भी करेंगे बाकी ऑप्शन पर। और आपको दोस्तों वीडियो का डिस्क्रिप्शन एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत क्या सम्मिलित नहीं है। तो दोस्तों बालक केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत देखिए गृह कार्य प्रदान करना, बालक को प्रश्न पूछने के लिए प्रेरित करना, बिल्कुल ठीक है, ये तो है। बालक के अनुभव को प्राथमिकता देना ये भी है, बालक की सृजनात्मकता को बढ़ावा देना ये भी है। तो यहाँ पर गृह कार्य देना जो है ना बालक के इसके लिए जो है खास जरूरी नहीं है, गृह कार्य इसके अंतर्गत नहीं आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कठोर शिल्प उपागम का सिद्धांत क्या है। ठीक है, ये कठोर शिल्प उपागम की अगर बात हो रही है तो कठोर, सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि भाई कठोर शिल्प उपागम होता क्या है, कठोर शिल्प उपागम क्या होता है। देखिए जैसे हम टीचिंग करते तो टीचिंग में हमको जो है इफेक्टिव करने के लिए दृश्य श्रव्य सामग्री का यानी कि टीचिंग एड्स का हम क्या करते हैं, यूज करते हैं पढ़ाने के लिए टीएलएम का। ठीक है, तो इसके अंतर्गत जो है दो तीन चीजें आती है। एक तो दृश्य सामग्री आती है, ठीक है, ऑडियो आता है, विजुअल आता है और ऑडियो विजुअल एड्स आते हैं। तो ठीक है, दृश्य सामग्री और श्रव्य सामग्री, ठीक है, श्रव्य सामग्री और दृश्य श्रव्य सामग्री, तीन चीजें आती है। तो इसमें ये होती हैं जो हम अपने टीचिंग में इनका यूज करते हैं, इसी को कठोर शिल्प उपागम कहते हैं। तो इसका मुख्य उद्देश्य तो वैसे माना जाता है इंजीनियर, जैसे हम पढ़ाने के लिए इंजीनियरिंग में मानते हैं, तो वैसे इसका मुख्य उद्देश्य ये माना जाता है, या फिर इनके लिए जैसे कंप्यूटर का इस्तेमाल करना है, हार्डवेयर का इस्तेमाल, सॉफ्टवेयर और इन चीज़ों का इस्तेमाल करना है, तो ये टेक्नोलॉजी का यूज करना, या फिर आप किसी भी प्रकार की ठोस सामग्री, कोई मॉडल दिखा रहे हैं क्लास में या कोई लाइव चीज़ दिखा रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती है। तो यानी कि ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल इसका ठीक होने वाला है। आगे देखते हैं, शिक्षा को बाल केंद्रित शिक्षा माना जाता है जब, ठीक है, बाल शिक्षा को बाल केंद्रित शिक्षा कब माना जाएगा, जब जो है बालक की मांग पर उसकी रुचि और उसकी जो अभिवृत्तियां हैं उनको प्राथमिकता दी जाएगी। ठीक है, तभी तो हम जो है क्या कहेंगे, बालक जो है ये जो है शिक्षा क्या है, बाल केंद्रित शिक्षा है। ठीक है, तो बालक की मांग, उसको क्या जरूरत है, उसकी क्या रुचि है और उसकी क्या अभिवृत्ति है, उसको हम प्राथमिकता देते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, बाल केंद्रित शिक्षा कहते हैं। अगला है, शिक्षा में समावेशन का अर्थ क्या है। दोस्तों समावेशी शिक्षा के बारे में आपने पढ़ा होगा, आपने सुना होगा। समावेशी जो शिक्षा है, समावेशी शिक्षा में एक ही चीज कहा जाता है कि जो भी जैसे जैसे कोई शारीरिक रूप से जो दिव्यांग बच्चे हैं, ठीक है, और जो सामान्य बच्चे, उन सभी को एक जगह पर जो है एक साथ शिक्षा देना समावेशी शिक्षा कहलाता है। तो इसमें क्या होगा, सभी विद्यार्थियों को शिक्षा की मुख्य धारा प्रणाली में स्वीकारना क्या कहलाता है, समावेशन कहलाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन है। ठीक है, तो आदतों, ज्ञान और अभिव्यक्तियों का अर्जन जो है अधिगम है। ठीक है, हम सीखते हैं, लर्निंग में क्या होता है, हम अपनी आदतों का निर्माण करते हैं, हम ज्ञान का निर्माण करते हैं, ज्ञान का अर्जन करते हैं और अभिवृत्तियों का अर्जन भी करते हैं। किसके अंतर्गत करते हैं दोस्तों, लर्निंग के अंतर्गत करते हैं। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक होगा। आगे देखते हैं, किसको प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में संशोधन की प्रक्रिया माना जाता है। तो दोस्तों प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में संशोधन की प्रक्रिया जो है किसे माना जाता है, ये भी अधिगम को ही माना जाता है, यानी लर्निंग को ही क्या माना जाता है, प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में संशोधन। लर्निंग में यही तो होता है, अधिगम में क्या होता है, हम अपने आप को प्रशिक्षित करके अपने व्यवहार में परिवर्तन करते हैं ना। तो प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में संशोधन कहें या प्रकृति प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन कहें, ये सभी जो है अधिगम के अंतर्गत स्टडी किया जाता है। ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी वीडियो के लास्ट में बता दूंगा, और सारे जितने भी सेट हैं आपके इसके पीडीएफ मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, विद्यालय में शैक्षिक निर्देशन दिया जाता है। तो शैक्षिक निर्देशन दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, शैक्षिक निर्देशन पर अगर आप ध्यान देंगे, यानी कि जो आपके विद्यालय में शिक्षा के दौरान आपको निर्देशन दिया जाता है, सबसे पहली बात यह है कि दोस्तों आपको कौन से विषय चुनने हैं, ठीक है, आपको किन विषयों से आगे लाभ मिलने वाला है और कौन से विषय आपके लिए जीवन में जो व्यावसायिक शिक्षा है, व्यवसाय के लिए या आपकी अन्य चीज़ों के लिए आपके काम आने वाले हैं, उन विषयों के चयन के लिए आदि चीज़ों के लिए जो है शैक्षिक निर्देशन दिया जाता है। तो ऑप्शन कौन सा ठीक रहने वाला है, ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल ठीक रहने वाला है। आगे देखते हैं, शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो शिक्षा मनोविज्ञान की दृष्टि से पढ़ लेते हैं ऑप्शन भैया। बच्चे अपने ज्ञान का स्वयं सृजन करते हैं, बिल्कुल ठीक बात है, अपने ज्ञान का बच्चे क्या करते हैं, स्वयं सृजन करते हैं। विद्यालय में आने से पहले बच्चों में ज्ञान नहीं होता, तो ये तो बिल्कुल गलत बात है। अधिगम प्रक्रिया में बच्चों को कष्ट होता है, तो ये भी जो है यहाँ पर को नहीं होगा। बच्चे यथावत वही सीखते हैं जो उन्हें पढ़ाया जाता है, बिल्कुल गलत बात है भाई, जो उन्हें पढ़ाया जाता है वही सीखते हैं, ऐसी बात तो नहीं है। बच्चे बाकी चीजें भी सीखते हैं जो उनको नहीं पढ़ाया जाता, अपने परिवेश से, अपने सहपाठियों से, अपने विद्यालय से, अपने परिवार से, अन्य जगह से भी, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर को सीधे सीधे कौन सा सही होने वाला है, ऑप्शन ए यहाँ पर को सीधे सीधे ठीक हो जाएगा।
आगे देखते हैं, शिक्षक और विद्यार्थी के मध्य कैसा संबंध होना चाहिए। दोस्तों शिक्षक और विद्यार्थियों के मध्य जो है सबसे पहले तो उनके मध्य स्नेह का संबंध होना चाहिए, ये तो ठीक बात है। विश्वास का संबंध भी होना चाहिए, ये भी ठीक बात है, और सम्मान का संबंध भी होना चाहिए, ये भी ठीक बात है। यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर को आपका सही हो जाएगा। आगे देखते हैं, एक अच्छा अध्यापक विद्यार्थियों के मध्य क्या बढ़ाता है भाई, बढ़ावा देता है। प्रतियोगिता की भावना को बढ़ावा देता है, सहयोग की भावना को बढ़ाए, बिल्कुल सही बात है भाई। सहयोग की भावना को क्या करता है, एक जो अच्छा अध्यापक होगा वो क्या करेगा, सहयोग की भावना को बढ़ाएगा। आगे देखते हैं, मानसिक रूप से स्वस्थ अध्यापक की क्या विशेषता होती है। ठीक है, जो मानसिक रूप से अगर स्वस्थ अध्यापक होगा वो अपने संवेगों को संतुलित रखेगा। ठीक है, तो मानसिक रूप से जो स्वस्थ अध्यापक है वह संवेगात्मक रूप से क्या होगा साथियों, संतुलित होगा। ठीक है, ऑप्शन ए ठीक होगा। आगे देखते हैं, शिक्षा की अति महत्वपूर्ण, शिक्षा का अति महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है। तो शिक्षा का उद्देश्य यही है कि बच्चे का सर्वांगीण विकास होना चाहिए। ठीक है, क्या होना चाहिए, बच्चों का सर्वांगीण विकास होना चाहिए। शिक्षा का जो मुख्य उद्देश्य है वो यही माना जाता है। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है। तो बाल मनोविज्ञान के आधार पर जो है बच्चे, सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, ये तो मनोविज्ञान बोलता ही नहीं है। इंडिविजुअल डिफरेंस की बात मनोविज्ञान करता है। प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, बिल्कुल सही बात है। कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं, ये भी गलत बात है। कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं, ये भी गलत बात है। तो यहाँ पर सीधे सीधे ऑप्शन डी इंडिविजुअल डिफरेंस से व्यक्तिगत विभिन्नता आपने पढ़ा होगा तो उसके अंदर आप इसको सीधे सीधे सही कर पाएंगे। आगे, आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ क्या है। मनोविज्ञान के अर्थ बदलते रहे हैं साथियों, ठीक है ना। तो आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ है व्यवहार का व्यवहार का अध्ययन, ठीक है ना। आधुनिक मनोविज्ञान का मतलब होता है व्यवहार का अध्ययन, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पर ठीक है। पहले इसको मन का विज्ञान कहा गया, आत्मा का विज्ञान कहा गया, आत्मा का अध्ययन कहा गया। तो अलग अलग समय पीरियड में इसको अलग अलग साइंटिस्ट के द्वारा कहा गया, लेकिन जो वर्तमान अवधारणा है मनोविज्ञान की वो है व्यवहार का अध्ययन ही क्या कहलाता है, मनोविज्ञान कहलाता है। आगे देखते हैं, अगला है शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष कौन सा माना जाता है। तो साथियों शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष सन 1900 माना जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पर को ठीक होगा। ठीक, आगे बढ़ेंगे। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कौन सा प्रश्न कहाँ पर आया हुआ है। देखिए यहाँ पर ये बी टेट में यानी कि बिहार टेट में ये आया हुआ है, ठीक है ना, बिहार टेट में आया हुआ है। कई क्वेश्चन ऐसे होंगे प्रश्न जो उत्तराखंड टेट में भी आए होंगे, ठीक है। अलग अलग जगह से स्टेट के क्वेश्चन यहाँ पर लिए गए हैं। आगे देखते हैं, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, तो ये कथन किसका है साथियों? तो ये कहा था स्किनर ने। स्किनर ने कहा था कि मनोविज्ञान क्या है, शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। नेक्स्ट देखते हैं, स्मिथ ने शिक्षण की त्रिध्रुवी प्रक्रिया में कार्यवाहक माना है। स्मिथ नाम के जो मनोवैज्ञानिक है उन्होंने शिक्षण की त्रिध्रुवी प्रक्रिया में कार्यवाहक किसको माना है? तो उन्होंने शिक्षक को जो है कार्यवाहक माना है। शिक्षण एक त्रिध्रुवी प्रक्रिया होती है, जैसे कि डीवी ने भी कहा था, ठीक है, जिसमें आ जाता है टीचर आ जाते हैं, ठीक है, टीचर आता है और दूसरा इसमें जाता स्टूडेंट आते हैं, ठीक है, स्टूडेंट टीचर एंड इसमें आता है सिलेबस, ठीक है, या करिकुलम आप कह सकते हैं, सिलेबस या फिर इसको आप करिकुलम कह सकते हैं, ठीक है। ये त्रिध्रुवी प्रक्रिया है, ये तीनों आपस में जो है ऐसे कनेक्टेड रहते हैं, तो त्रिध्रुवी प्रक्रिया है, या इसको आप इस प्रकार से भी बना सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विकासात्मक मनोविज्ञान में जीवन का अध्ययन किया जाता है। तो विकासात्मक मनोविज्ञान में जीवन का जो अध्ययन किया जाता है वो जन्म से लेकर ही किया जाता है, ठीक है, कहाँ से? जन्म से किया जाता है। आगे बढ़ेंगे, निरीक्षण विधि में किया जाता है। भाई निरीक्षण किसका किया जाता है? तो दूसरों के व्यवहार का निरीक्षण किया जाता है निरीक्षण विधि में, ठीक है, निरीक्षण विधि में दूसरों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन अध्यापक को इसलिए करना चाहिए क्योंकि, क्यों करना चाहिए शिक्षा मनोविज्ञान का अध्ययन? क्योंकि इसकी सहायता से अपने शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके, क्योंकि टीचर जो है इसकी सहायता से, शिक्षा मनोविज्ञान की सहायता से अपने शिक्षण को अधिक प्रभावशाली बना सके, अपने विद्यार्थियों को समझ सके, उनकी रुचियों को, उनकी अभिक्षमताओं को, उनकी क्षमताओं को, उनके इंटरेस्ट जो भी है, और ये सारी चीज़ों को जो है उसके जो व्यक्ति का प्रत्येक जो विद्यार्थी है उसकी अपनी विविधता होती है, कोई अलग-अलग तरीके से समझने की हर किसी की अलग क्षमता होती है, तो उन चीज़ों को समझने के लिए एक मनोविज्ञान की जरूरत पड़ती है, किसको? शिक्षक को, ठीक है। आगे देखते हैं, शिक्षा में फ्रॉबेल का महत्वपूर्ण योगदान था डॉट डॉट के विकास के लिए। तो फ्रॉबेल आप देखेंगे तो फ्रॉबेल ने कौन सी विधि का किया था? तो किंडरगार्टन जो है विधि ये फ्रॉबेल की है, ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक है। आगे देखते हैं, शिक्षा मनुष्य में अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्ण विकास करती है। तो अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्ण विकास, जहां पर अंतर्निहित क्षमता आ जाएगा तो यहां पर देखेंगे दोस्तों सीधे सीधे विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद सही होने वाला है, ठीक है। आगे देखते हैं, यह कहा जाता है कि शिक्षक को संसाधन संपन्न होना चाहिए। संसाधन संपन्न होना चाहिए, क्या मर्सिडीज होनी चाहिए उनके पास? नहीं, ऐसा नहीं है। तो शिक्षक ऐसा होना चाहिए उसके पास पर्याप्त मात्रा में ज्ञान होना चाहिए ताकि वो छात्रों की जो भी जो समस्याएं उत्पन्न होती है कक्षा कक्ष के दौरान, तो उसको उनकी समस्याओं का वह समाधान कर सके, ठीक है। तो उसके बाद पर्याप्त मात्रा में पैसा और संपत्ति, ये तो बिल्कुल गलत हो गया। उच्च अधिकारियों से संपर्क, ये भी जो है यहाँ पर गलत हो गया। पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए ताकि वो छात्रों की समस्याओं को हल कर सके, ऑप्शन सी यहाँ पर ठीक होगा। छात्रों के बीच अच्छी पैठ होनी चाहिए, ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन सी सीधे यहाँ पर सी ठीक होगा। आगे देखते हैं, शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य कौन कौन से हैं? शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य दोस्तों, बालकों में विषय का ज्ञान और उनका मानसिक विकास करना, बहुत सही यहाँ पर ऑप्शन मिल गया। बाकी को पढ़ लेते हैं एक बार। विषयों का ज्ञान देना और परीक्षा के लिए तैयार करना, तो ये ये भी उद्देश्य हैं, लेकिन प्रमुख उद्देश्यों की बात हो रही है, ठीक है। विषयों का ज्ञान देना, कंठस्थ कराना, कंठस्थ तो कहीं पर हमारे एजुकेशन सिस्टम में शब्द दिया ही नहीं गया है। विषयों का ज्ञान देना और व्यावसायिक कौशलों का विकास करना, कौशलों का विकास करना ये ठीक है, ज्ञान देना ये भी ठीक है, लेकिन यहाँ पर अगर उनका मानसिक विकास आप सही कर पाते हैं, उनको ज्ञान दे पाते हैं, तो इससे वो अपने व्यावसायिक कौशल भी पहचान पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। शिक्षण और अधिगम, शिक्षण और अधिक प्रभावी हो सकता है यदि शिक्षण छात्रों को स्वयं कार्य करने की स्वायत्तता देता है, ठीक है। अगर शिक्षण में, टीचिंग में छात्रों को आप खुद कार्य करने के लिए देते हैं तो वो खुद कार्य करके जो है ज़्यादा प्रभावी शिक्षण हो सकता है। तो ऑप्शन ए सीधे सीधे सही। आगे देखते हैं, एक उत्तम शिक्षक वो है जो छात्र में वांछित व्यवहारगत परिवर्तन करता है। बिल्कुल सही बात है भैया, एक उत्तम शिक्षक वही तो है जो आप छात्र के जीवन में, उसके व्यवहार में परिवर्तन लाना चाहते हैं। एक टीचर होने के नाते आप उसमें व्यवहार में परिवर्तन ला पाते हैं, जो आप लाना चाह रहे हो वांछित परिवर्तन, व्यवहारगत परिवर्तन, तो फिर यही तो एक उत्तम शिक्षक होगा, यही तो उनका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। तो यहाँ पर मौखिक रूप से ज्ञान प्रेषित करना नहीं होगा, सूचना का वर्णन करना नहीं, पाठ्यचर्या को संप्रेषित करना नहीं, तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल ठीक। वर्तमान शिक्षा व्यक्ति को जीवन से अलग करती है, क्योंकि क्यों करती है? ये जीवन का समग्र भाग नहीं है। दोस्तों वर्तमान शिक्षा जो है ये जीवन का समग्र भाग नहीं है, क्योंकि शिक्षा ऐसी होनी चाहिए जो आपके जीवन का सर्वांगीण विकास करे, ठीक है। तो इसीलिए जो है यहाँ पर अभी वर्तमान में ये उद्देश्य की प्राप्ति नहीं कर पा रहे हैं, तो इसीलिए ये जीवन से अलग करती है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल ठीक। आगे देखते हैं, शिक्षण की आधुनिक संकल्पना के अनुसार एक अध्यापक को मुख्य भूमिका निभानी चाहिए। तो अध्यापक को मुख्य भूमिका, दोस्तों अध्यापक क्या होता है? अध्यापक एक सहायक होता है ना, सहायक होता है, ठीक है, और निर्देशक होता है। अध्यापक क्या होता है? सहायक होता है, निर्देशक होता है, निर्देश देता है, ठीक है, उनको रास्ता दिखाता है कह सकते हैं आप, ठीक है। मेंटोर होता है, मेंटोर की तरह एक होता है, तो यानी कि बच्चों को जो सहज कर पाए, जो सही तरीके से सिखा पाए, ठीक है, तो यहाँ पर सहज करता है, इसकी सही है। बाकी चीजें भी टीचर को दार्शनिक होना चाहिए, एक मित्र की तरह कार्य करना चाहिए, लेकिन मुख्य भूमिका तो नहीं, आप मित्र हो जाएंगे तो फिर ऐसे भी काम नहीं चलने वाला। अनुदेशक होता है, बिल्कुल ठीक है, लेकिन मुख्य भूमिका की बात हो रही है तो वो सहज करता होना चाहिए, जो बच्चों को सहज कर पाए उनके अधिगम प्रोग्राम में। प्रकृतिवादी के अनुसार शिक्षा का केंद्र क्या होना चाहिए? दोस्तों प्रकृतिवादी कहते हैं कि बच्चे, बच्चा जो है मुख्य वो किसको मानते हैं? जो स्टूडेंट है, जो बच्चा है, ठीक है, जो बच्चा है, जो छात्र है, जो स्टूडेंट है, तो उसको ही प्रकृतिवादी क्या मानते हैं? मुख्य मानते हैं, ठीक है, प्रमुख केंद्र मानते हैं। उनका कहना है कि भाई टीचर की कोई ज़रूरत नहीं है, बच्चा जो है प्रकृति में रहकर प्रकृति से खुद सीख जाएगा, ठीक है, प्रकृति उसको खुद सिखा देगी, प्रकृति से बड़ा टीचर कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ें प्रकृति में जब बच्चा रहेगा तो वो खुद ही सीख जाएगा, टीचर की आवश्यकता नहीं है। कुल मिला के कहने का मतलब क्या है, तो भाई उनका कहना है कि जो बालक है, जो स्टूडेंट है, जो छात्र है, वही मुख्य है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। शिक्षण और अधिगम प्रभावी हो सकता है यदि, ये क्वेश्चन शायद रिपीट हो गया है तो इसका आंसर आप कमेंट में कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि मैं देखना चाहूंगा कि आप लोगों को ये क्वेश्चन कितना याद है या अभी अभी थोड़ी देर पहले मैंने डिस्कस किया था, आपको ये याद है भी या नहीं, ठीक है। तो यही तीस क्वेश्चन थे। बाकी अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो कल मैंने कल के सेट में आप लोगों से होमवर्क के लिए मैंने क्वेश्चन पूछा था कि आप लोग इसका सही आंसर कमेंट करें, आप लोगों के आंसर आए नहीं है। आ, मुझे लगता है या तो आप लोगों को पता नहीं था इसका आंसर या फिर आप लोग यहाँ तक पहुंचे ही नहीं। तो निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है पूछ रहा है। तो विकास के सिद्धांत में दोस्तों आपने पढ़ा होगा निरंतरता का सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत, समान प्रतिमान का सिद्धांत, ये तीनों जो है विकास के सिद्धांत हैं, ठीक है। लेकिन प्रतिकूल अनुकूलित प्रत्यावर्तन का सिद्धांत ये विकास का सिद्धांत नहीं है, ठीक है। बाकी के ये सभी हैं। अब आज का जो सेट है इसके लिए आप लोगों के लिए क्वेश्चन है जिसको आपको कमेंट करके बताना है कि एक उत्तम कक्षा कक्ष शिक्षक जो है वो कैसा होता है, छात्रों की प्रकृति प्राकृतिक जिज्ञासा पोषण करता है, या फिर छात्रों को पारस्परिक संवाद के लिए प्रोत्साहित करता है, या छात्रों को वास्तविक वैश्विक परिस्थितियों में सम्मिलित करता है, या फिर ये सभी, ठीक है। इसमें से आपको फटाफट से जो है आंसर करने हैं, ठीक है। आपको आंसर करने हैं, कहाँ पर करने हैं आपको पता है दोस्तों, कमेंट करके आपको आंसर करने हैं। तो आप लोग कमेंट नहीं करते हो, कमेंट करके बताया करो। अगर आपको नहीं पता तो भी आप बताइए, तो उसमें हम आपके जो भी डाउट्स हैं उनको हम क्या करते हैं, क्लियर कर देते हैं। तो साथियों ये थे आज के तीस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन कल का था और एक आज मैंने आप लोगों को नया क्वेश्चन दिया है, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। तो इस वीडियो में इतना ही है और प्रत्येक दिन जो है आप लोगों के लिए हम थर्टी क्वेश्चन जो है थर्टी क्वेश्चन का सेट लेकर आएंगे। आप हमारी जो है चैनल पर जाकर के प्लेलिस्ट चेक कीजिए, प्लेलिस्ट में आपको बाकी के जो पिछले सालों के वीडियोज हैं वो भी मिल जाएंगे, जिसमें हमने एसएसटी से लेकर के साइंस से और सीडीपी और ई, ई, ईवीएस के, ठीक है, ये सारे हमने कराए हुए हैं। इसमें आपको प्रीवियस ईयर के पेपर भी मिलने वाले हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर के पेपर आपको बहुत सारे मिलेंगे। तो 2011 से हमने जो है 2011 से हमने प्रीवियस ईयर के पेपर करवाए हुए हैं, तो वो भी आपको मिलने वाले हैं। तो इसीलिए आप फटाफट से जाके आप इसको देख लीजिए, वहाँ पर आ, सारे पेपर आपको प्रीवियस ईयर के मिल जाएंगे। मैराथन क्लासेज वहाँ पर मिलने वाली हैं आपको। और जो भी सेट मैं लगाता हूँ उसको आप पॉज करिए और उसमें क्वेश्चन का मेरे आंसर बताने से पहले आप लोग कीजिए और फिर लास्ट में चेक कीजिए कि आप 30 में से कितने मार्क्स आप ला पा रहे हैं, ठीक है, 30 में से कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं, ठीक है। तो सीडीपी जो है ये सबसे अच्छा स्कोर करने के लिए होता है। अगर आपके 25 प्लस मार्क्स अगर टेट में आ जाते हैं तो आपका ओवरऑल जो है अच्छा बन जाएगा। 150 में से आप अच्छे खासे मार्क्स ला सकते हैं। तो दोस्तों इस सेट में इतना ही था। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद।
आ, मिलते हैं चौथे सेट में। जय हिंद दोस्तों।